तो सबसे पहले तो आइए दोस्तों डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी से ही शुरू किया जाए, क्योंकि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी का जो जन्म स्थान है इसको महात्मा गांधी ने बिहार में सबसे महत्वपूर्ण तीर्थ स्थल घोषित किया था। और यहाँ पर अगर देखें तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जन्म स्थान जीरादेई, पुराना सारण जिला और वर्तमान सिवान जिला, इसमें इसका फैलाव है जीरादेई का। तो बहुत बार आपके एग्जाम में पूछा हुआ है कि बिहार के डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की जन्म स्थली कौन सी है, तो जीरादेई है, ये यहाँ से ध्यान रखना है। जयप्रकाश नारायण जी का जन्म कहाँ हुआ था दोस्तों? तो सितबा दियरा, पुराना सारण, वर्तमान छपरा जिला, ये पूरा का पूरा क्षेत्र बनता है जिसको भोजपुर कहते हैं। क्या कहते हैं? छपरा को भोजपुर, भोजपुर कहेंगे, ये यहाँ से करना। बाबू कुंवर सिंह जगदीशपुर और पुराना इनका दोस्तों जो है वो शाहबादबाद, और वर्तमान अगर देखेंगे तो भोजपुर जिला हो जाता है। बाबू कुंवर सिंह, ये ध्यान रखना है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति वाले। विद्यापति बिस्फी में इनका जन्म हुआ था। जब इनका जन्म हुआ था तो वो पुराना दोस्तों क्षेत्र दरभंगा का था, दरभंगा रियासत का पूरा का पूरा क्षेत्र कहलाता था, और वर्तमान में आप सभी को पता है कि ये मधुबनी कहलाता है। क्या कहलाता है? मधुबनी क्षेत्र में हो जाता है। पंडित मंडन मिश्रा महसी क्षेत्र, जो कि दोस्तों उस समय अगर देखा जाए तो सीतामढ़ी मधुबनी क्षेत्र एक ही होता था, लेकिन अब वर्तमान में पंडित मंडन मिश्रा का जो क्षेत्र है ये सहरसा है। कौन सा क्षेत्र बनेगा? सहरसा बनेगा भाई, ये यहाँ से ध्यान रखना है, ठीक है। ये चर्चित दोस्तों व्यक्तित्व हैं जिनके ये जन्मस्थली हैं। स्क्रीनशॉट इसका अपने पास रखिएगा, रिवीजन के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगा, ठीक है। आगे बढ़िए। इसी तरह से अगर देखेंगे तो डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह, डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह दोस्तों जो बिहार के मुख्यमंत्री भी रहे, बिहार केसरी भी इनको कहते हैं, तो बरबीघा मुंगेर क्षेत्र में इनका जन्म हुआ, ये यहाँ से ध्यान रखना है। गुरु गोविंद सिंह जो सिखों के दसवें और अंतिम गुरु माने जाते हैं, भाई सिखों के दसवें और अंतिम गुरु गुरु गोविंद सिंह, पटना सिटी में इनका जन्म हुआ, पटना में। इसके अलावा दोस्तों फणीश्वर नाथ रेणु जो कि हिंदी साहित्य खास करके बहुत ढेर सारे उपन्यास, मैला आंचल इनका जो चर्चित होता है, तो औराही हिंगना में इनका जन्म हुआ था। औराही हिंगना अगर देखा जाएगा तो ये पहले पूर्णिया जिला में हुआ करता था, लेकिन अब वर्तमान में ये अररिया जिला में मिलेगा। कहाँ मिलेगा? अररिया जिला के अंदर मिलेगा, ये ध्यान रखना। रामधारी सिंह दिनकर की जहाँ तक बात करेंगे तो सिमरिया, रामधारी सिंह दिनकर की जो जन्मस्थली है उसका क्या नाम होता है? उसका नाम सिमरिया होता है, जो कि पहले ये मुंगेर में था, लेकिन अब वर्तमान में ये क्षेत्र बेगूसराय में है। दोनों में दोस्तों जरा सावधानी से करिएगा। तो पहले ये मुंगेर में था, लेकिन अब वर्तमान में कहाँ मिलेगा? बेगूसराय के अंदर। इसी तरह से अगर देखा जाए तो साहित्य में एक नाम और बहुत ही फेमस है, आचार्य शिव पूजन सहाय का, उन्नवास, जो कि पुराना ये शाहबाद क्षेत्र के अंतर्गत आता था, लेकिन अब वर्तमान में अगर देखेंगे तो ये भी भोजपुर जिला में ही है, यहीं से संबंध रखेगा। मोहनलाल महतो वियोगी, इनका जन्म दोस्तों गया में हुआ। और अनुग्रह नारायण सिंह, अनुग्रह नारायण सिंह इनका जन्म अगर देखेंगे तो पोई आवा औरंगाबाद का ये क्षेत्र बनता है। हालांकि पहले ये क्षेत्र जो है गया में ही हुआ करता था, लेकिन अब नए गठन में ये क्षेत्र औरंगाबाद में ही है। औरंगाबाद अपने बिहार वाला है भाई।
औरंगाबाद क्या है? ये अपने बिहार वाला ही है, तो बिल्कुल आप इसके लिए परेशान नहीं होएंगे। तो अनुग्रह नारायण सिंह पोईआवा औरंगाबाद हो जाएगा। चलिए ये यहाँ से करिए। राजा राधिका रमण प्रसाद, सूर्यपुरा में इनका जन्म हुआ था, ये यहाँ से करेंगे सूर्यपुरा क्षेत्र में। बाबू जगजीवन राम की जन्मस्थली की अगर हम लोग बात करें तो चंदवा, पुराना शाहबाद और वर्तमान में ये भी भोजपुर के अंतर्गत ही आता है, यहाँ पर इनका जन्म हुआ। पंडित राम चतुर मलिक का जन्म कहाँ हुआ था? अमता दरभंगा में। और ये अमता दोस्तों एक बहुत ही चर्चित संगीत क्षेत्र का घराना भी है। दरभंगा में अगर देखा जाएगा तो शास्त्रीय संगीत के लिए, यानी शास्त्रीय संगीत के लिए अगर देखा जाए तो शास्त्रीय संगीत के लिए इसका बहुत ही इंपॉर्टेंस होता है। और कई बार आपके एग्जाम में पूछा है कि भाई अमता घराना, अमता घराना का संबंध कहाँ से बनेगा? तो इसका संबंध दरभंगा से ही बनता है। कहाँ से बनता है? दरभंगा से ही बनेगा, ये ध्यान रखना है। जानकी वल्लभ शास्त्री मंगर गया क्षेत्र में इनका जन्म हुआ था, जो कि ये उनका जो स्थान है वो मंगरा कहलाता है। क्या कहलाता है? मंगरा कहलाता है, ये ध्यान रखना है। तो इन सभी को यहाँ से दोस्तों एक एक नज़र रखते चलिएगा, स्क्रीनशॉट रख लेंगे, पढ़ेंगे लिखेंगे तो ये चीज़ें याद भी हो जाएंगी, क्योंकि एग्जाम में दोस्तों एक आध प्रश्न हर बार आप देखेंगे, 150 प्रश्नों का अगर आपका एग्जाम है, 100 प्रश्नों का एग्जाम है, तो बीच में एक दो प्रश्न इन लोगों का भी एंट्री कर ही जाता है। तो इसको सावधानी से करना होता है। क्या होता है? सावधानी से करना होता है। तो चलिए इसका भी स्क्रीनशॉट अपने पास रखिएगा, आप सभी के लिए विशेष होगा, और इसका भी स्क्रीनशॉट अपने पास रखिएगा। कोशिश ये है कि जितने भी चर्चित व्यक्तित्व जिनके जन्मस्थली को लेकर प्रश्न पूछेगा, इतना अगर आप करते चलते हैं तो सही है। आगे चल करके और भी बहुत ढेर सारे नाम करवाएंगे जो कि हम सभी लोगों के लिए खास बनेगा। ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य अपने जीवन के अंतिम समय में दोस्तों कहाँ चले गए थे? श्रवण बेलगोला, जहां पर संलखना विधि से उन्होंने अपना प्राण भी त्याग दिया था। तो ये अपने जीवन के अंत समय में जैन धर्म को इन्होंने एक्सेप्ट किया था। किसको एक्सेप्ट किया था? जैन धर्म। बिंदुसार, बिंदुसार ये दोस्तों मौर्य वंश वाला ही है, ध्यान रखना, बिंबिसार की चर्चा नहीं हो रही है, ये मौर्य वंश वाले बिंदुसार की चर्चा हो रही है। और बिंदुसार को अगर देखेंगे तो ये किसका पुत्र था भाई? ये चंद्रगुप्त मौर्य का। किसका पुत्र था? चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र था। और बिंदुसार के पुत्र थे अशोक, यानी बिंदुसार के पुत्र के रूप में, बिंदुसार के पुत्र के रूप में किसका नाम दर्ज होता भाई? सम्राट अशोक का, सम्राट अशोक का नाम दर्ज होएगा, ये ध्यान रखना। कलिंगा का युद्ध किस वर्ष हुआ था? सम्राट अशोक का दोस्तों ये भी चर्चित युद्ध है, और सम्राट अशोक के आठवें वर्ष जब वो शासक बने थे तब ये युद्ध हुआ था, और इसका समय पूछ रहा है तो 261 बीसी हो जाएगा, सही है। चलिए, चट्टानों को काटकर बनाई गई सबसे पुरानी वास्तुकला कहाँ पाई जाती है, जो कि हम सभी के लिए विशेष है? तो चट्टानों को काट करके जो वास्तुकला निर्माण है वो मौर्य काल से ही शुरू होती है, और ये अपने बिहार में, इसकी शुरुआत अपने बिहार से ही होएगी तो अपने बिहार में ही प्रमुख रूप से रहेगा, ये यहाँ से ध्यान रखना है। सम्राट अशोक के समकालीन श्रीलंका का शासक कौन था भाई, ये यहाँ से ध्यान रखना है। तो सम्राट अशोक का समकालीन अगर हम लोग श्रीलंका में फाइंड करेंगे तो श्रीलंका में उस समय था तिस्त, तिश्त या इसी को तिष्य भी कहते हैं, तिष्य का शासन था, ये यहाँ से ध्यान रखना है, तिष्य। अशोक के अधिकांश अभिलेख किस भाषा में लिखे गए हैं? अधिकांश अभिलेखों की अगर हम लोग बात करेंगे तो या तो वो ब्राह्मी, या तो वो क्या है ब्राह्मी, ब्राह्मी में लिखे गए हैं या पाली में, या ब्राह्मी या पाली में ही ये विशेष तौर से आते हैं। चाणक्य का दूसरा नाम क्या था भाई? चाणक्य का एक नाम था विष्णुगुप्त, एक नाम विष्णुगुप्त था। इसके अलावा इनको कौटिल्य भी कहते थे, कौटिल्य भी कहते थे। ये सब चाणक्य के ही नाम हैं, ठीक है, ये यहाँ से ध्यान रखना है। चलो फर्स्ट फाइव सिक्स सेवन एट, सारनाथ स्तंभ का चक्र किसे इंगित करता है? तो सारनाथ का दोस्तों जो अशोक स्तंभ में जो चक्र बनाया गया है, वास्तव में ये चक्र प्रगति का संकेत करता है। किसका संकेत करेगा? प्रगति का हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। बिंदुसार के शासनकाल के दौरान अशांति कहाँ कहाँ पर स्थापित हुई थी? तो बिंदुसार के शासन के दौरान अगर देखेंगे तो कश्मीर में, कश्मीर में अशांति हुई थी। इसके अलावा दोस्तों उज्जैन में, उज्जैन में इन जगहों पर विद्रोह हुआ था, ये यहाँ ध्यान रखना है। देवानाम प्रिय के नाम से कौन विख्यात है? देवानाम प्रिय सम्राट अशोक। सम्राट अशोक का दोस्तों एक नाम होता है देवानाम प्रिय, ये ध्यान रखना है। अशोक के शिलालेख सामान्यतः किस लिपि में खुदे हुए हैं जिसको लेकर के चर्चा होती है? तो ध्यान रखना दोस्तों यहाँ पर ब्राह्मी का ही जिक्र विशेष तौर से आएगा, ब्राह्मी, ब्राह्मी का ही जिक्र विशेष तौर से आएगा। मौर्य वंश के तत्काल बाद किस वंश ने आकर के मगध पर शासन किया था? तो यहाँ पर दोस्तों पुष्यमित्र शुंग, पुष्यमित्र शुंग ने सत्ता स्थापित करी थी और इसने क्या बनाया था? इसने बनाया था शुंग वंश। क्या स्थापित किया था? शुंग वंश स्थापित किया था। तो बृहद्रथ की हत्या कर दी थी, क्योंकि मौर्यों का सेनापति था पुष्यमित्र शुंग, उसकी हत्या करके उसने क्या किया था? शुंग वंश की स्थापना करी। ये यहां से ध्यान रखना है, ठीक है।